नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि यम का दीपक किस प्रकार से जलाएं, क्या-क्या सावधानियां रखें, इसमें क्या-क्या नियम होते हैं और क्यों जलाना चाहिए और निन्यानवे प्रतिशत लोग क्या गलती करते हैं। तो दोस्तों यम मृत्यु के देवता हैं और क्योंकि वो मृत्यु के देवता हैं इसलिए हम उनसे बहुत ज़्यादा भयभीत रहते हैं, इसलिए उनका पूजन हम कभी भी नहीं करते हैं। परंतु दोस्तों मृत्यु है तो हमारे जीवन का अंतिम परम सत्य, तो घर में अकाल मृत्यु को, किसी अनिष्ट को टालने के लिए हमें यम देवता का पूजन करना चाहिए, उनसे प्रार्थना करनी चाहिए। कार्तिक माह में दीपदान का विशेष महत्व माना जाता है, इसलिए इस समय हमें यम का दीपक भी अवश्य रूप से जलाना चाहिए। तो दोस्तों कुछ लोग तो इसे धनतेरस में जलाते हैं, कुछ लोग नरक चतुर्दशी में जलाते हैं, परंतु मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि हमें ये दीपावली के पाँचों दिन जलाना चाहिए। तो अब मैं आपको विधि बता देती हूँ। तो ये देखिए, एक इस प्रकार का आप दीपक ले लें, चौमुखा दीपक आता है मिट्टी का, किसी भी तरीके का ले लें और इस तरीके का सिंपल दिया भी आप ले सकते हैं, लेकिन इसमें धातु का दिया नहीं लिया जाता है। और इसमें जो मुख्य है दोस्तों वो है आटे का दिया। इसमें मेनली आटे का दिया ही यूज़ किया जाता है। तो आप आटे का दिया बनाते टाइम ये ध्यान रखें कि आटा आपको अलग से ही इसमें लगाना है दिया बनाने के लिए। इसको यूज़ किया हुआ आटा या फिर आप जिस आटे को यूज़ करने जा रहे हैं उसका आप यूज़ नहीं करेंगे। अगर आपको जौ का आटा मिल जाता है तो वो बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो इस तरीके से आप टाइट आटा लगाएं और उससे दिया तैयार कर सकते हैं। दिया इतने बड़े साइज़ का होना चाहिए कि हमारा दीपक करीब करीब ब्रह्म मुहूर्त तक जल जाए और इतना भी बड़ा ना हो कि वो सुबह तक जलता रहे, क्योंकि दोस्तों इस दीपक को हमें जलते हुए नहीं देखना चाहिए और बुझते हुए तो बिल्कुल भी नहीं देखना चाहिए। तो आप अपने अनुसार देख लें। तो हमें कुछ सामग्री की आवश्यकता होती है इस दिए को जलाने के लिए, पूजन करने के लिए रोली, अक्षत, चंदन, हल्दी, ये सब हमें ज़रूरत होगी। मौली की ज़रूरत होगी और एक हमें कौड़ी चाहिए और कुछ सिक्के चाहिए, कुछ मिष्ठान हो, तिल हो और कुछ पुष्प हमें चाहिए और एक जल का लोटा हमें इस पूजन के लिए आवश्यक होता है। तो दोस्तों रोज़ एक नया दीपक हमें प्रज्वलित करना होता है। तो यहाँ पर हम एक बात मैं आपको बता दूं कि ये, ये जो दिया होता है ये तेल का ही जलाया जाता है, चाहे आप सरसों के तेल का जलाएं या फिर आप तिल के तेल का जलाएं। तो जो आप दिया यूज़ करेंगे वो एक नया दिया यूज़ करेंगे, चाहे वो आटे का बनाएं चाहे वो मिट्टी का आप दिया यूज़ करें। अब देखिए एक चौकी बिछा लें, उसके ऊपर आप अच्छे से रंगोली बना लें। स्वास्तिक बना लिया है मैंने, वहाँ पर दिए को स्थापित कर दिया है। तो दोस्तों आप ये चौकी ऐसी जगह पर लगाएं जहाँ पर परिवार के सभी सदस्य परिक्रमा कर सकें। उसके अंदर मैंने एक कौड़ी रख दी है। अगर आपको कौड़ी नहीं मिल पाती है तो आप यहाँ पर एक सिक्का भी डाल सकते हैं।
इसके बाद हम दीप को प्रज्वलित कर देंगे और इसके पश्चात हम इसे यमराज का स्वरूप मान करके इसका अच्छी प्रकार से पूजन करेंगे। तो दोस्तों, कुछ लोग तो इस दीपक को यहीं पर प्रज्वलित कर लेते हैं जहाँ पर हम पूजा करते हैं, और कुछ लोग इसको चौखट पर जाकर ही इसको जलाते हैं। तो जैसे आपके यहाँ परंपरा होती हो, तो अब मैंने देखिए रोली, अक्षत, चंदन, हल्दी आदि सभी से इस पर टीके लगा दिए। इसको अच्छी प्रकार से हम पूजन करेंगे, अक्षत अर्पित कर देंगे। उसके बाद में देखिए हम मौली अर्पित कर देंगे, कलावा जो हमने लिया है वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे तो और मिष्ठान का भोग लगा देंगे। यहाँ पर आप तिल की कोई भी मिठाई ले सकते हैं, तिल बहुत शुभ माने जाते हैं इस पूजन में, तो तिल का आप ज़रूर इस्तेमाल करें। पुष्प अर्पित कर देंगे। तो दोस्तों, हमें ये दीपक कब जलाना है? जब परिवार के सदस्य सोने जा रहे हों, खाना वगैरह सबने खा लिया हो, तभी हमें इस दीपक को जलाना चाहिए और इस दीपक को जलाने के बाद में घर का कोई भी सदस्य बाहर ना जाए। अभी देखिए जो जो सिक्के लिए हैं, परिवार का एक एक सदस्य प्रदक्षिणा करता हुआ एक एक सिक्का डालता हुआ जाएगा। इसके बाद हम धूप दिखा देंगे और प्रार्थना करेंगे हम यमदेव से कि हे यम देवता, हम दरवाजे पर ही आपका स्वागत करते हैं और आप यहीं से हमारी पूजा स्वीकार करें और आप अंदर प्रवेश ना करें और आप अपनी सेवा भोग दीप यहीं से स्वीकार करें और अपने यथा स्थान को प्रस्थान करें और हमारे घर परिवार को आशीर्वाद प्रदान करें। इसके पश्चात में हम जल का छींटा दे देंगे। तो चारों दिशाओं का साक्षी है ये दीपक की चारों दिशाओं से हमारे घर में किसी भी प्रकार की कोई भी अशुभता ना आए, कोई भी अनिष्ट की कोई भी खबर ना आए, तो इसीलिए चार बत्ती का ये दीपक बनाया जाता है। अब दोस्तों, यदि आप पाँचों दिन ये दीपक जला रहे हैं तो आपको यही प्रक्रिया रोज़ अपनानी है। रोज़ नया दीपक लेना है, रोज़ परिवार के सदस्य परिक्रमा करेंगे। कौड़ी आप वही यूज़ कर सकते हैं। इस दीपक को दोस्तों दिवाली के और दियों के साथ नहीं जलाया जाता है। इसे सबसे लास्ट में जब आप सोने जा रहे हो आपके परिवार के सदस्य तभी जलाया जाता है। अब आप एक प्लेट के अंदर थोड़े चावल ले लें और उसके अंदर आप मूंग या फिर उड़द डाल लें, साबुत उड़द या साबुत मूंग डालें। इसके ऊपर दीपक को आप रख लें। अब हम मेन गेट के बाहर आ जाएंगे, उसकी दाहिनी तरफ हम इस तरीके से चौक बना लेंगे, उसके ऊपर हम इस दीपक को रख देंगे। दोस्तों, ये जो दीपक जलाने का कार्य है, यदि घर की कोई बुजुर्ग महिला करती है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। जो भी सबसे बड़ा बड़ा हो घर का वही इस कार्य को करे। तो दोस्तों, इस दीपक को हमें जलते हुए भी नहीं देखना है और ना ही बुझते हुए देखना है। तो आप इस दीपक को जलते हुए ना देखें, बस इसे रख करके आप अपने इसको पीछे मुड़ के भी ना देखें और अंदर आ जाएं। और अंदर आने के बाद में आपको हाथ मुंह अवश्य धोने चाहिए, उसके पश्चात ही आपको घर का कोई और कार्य करना चाहिए। तो दोस्तों, कुछ लोगों का प्रश्न आया था कि हम फ्लैट में रहते हैं तो हम दीपक कहाँ जलाएं। तो आप अपना दीपक अपने बिल्डिंग के बाहर नहीं आपको जलाना है, आप जहाँ रहते हैं अपने फ्लैट के दरवाजे के बाहर ही आपको ये दीपक जलाना चाहिए। दोस्तों, जो लोग मकान में किराए पे रहते हैं, किसी रूम को लेकर के रहते हैं, तो वो इस दिए को मकान के बाहर ही जलाएंगे, अपने रूम के बाहर नहीं जलाएंगे, क्योंकि उस मकान के अंदर और भी परिवार रहते हैं। तो आप इस दिए को उस मकान के मेन गेट के बाहर ही आप इस दीपक को जलाएंगे।
दोस्तों, अगले दिन हमें दाल चावल और सिक्के रख करके किसी को दान में देने होते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा दाल चावल रखें ताकि पाँच दिन में करीब करीब सवा दो किलो दाल चावल हो जाएं और किसी परिवार का एक दो दिन का भरण पोषण हो सके। तो इसका विशेष पुण्य लाभ होता है। कौड़ी को आप नेक्स्ट दिया जलाने के लिए रख लें, क्योंकि पाँच दिन हमें दिया जलाना होता है। और अगर आटे का दिया है तो इस तरीके से आप उसे मैश करके किसी भी पशु पक्षी को खिला दें। यदि कोई इन दाल चावल को लेने वाला नहीं है तो आप किसी पशु पक्षी को भी खिला सकते हैं। मिट्टी का दिया है तो आप उसे रीयूज़ ना करें, नया दिया ही आपको लेना होता है। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें।